नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपके साथ कढ़ी पकौड़े की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे हम बगैर बेसन का बनाकर तैयार करेंगे और खाने में इतनी टेस्टी लगेगी कि आप बेसन का कढ़ी बनाना भूल जाएँगे। तो चलिए बगैर समय गवाए हुए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने हाफ कप चना दाल को दो से तीन घंटे अच्छे से भिगो कर लिया है। आपको कढ़ी जल्दी बनानी हो तो आप गर्म पानी में आधे घंटे के लिए भिगो कर रख दें। यहाँ पर मैंने चना दाल को मिक्सी के जार में डाल दिया। इसमें मैंने तीन हरी मिर्च, कुछ कलियाँ लहसुन और एक इंच अदरक का डाला है और एक चम्मच साबुत जीरा, आधा चम्मच काली मिर्च और यहाँ पर मैंने दो से तीन चम्मच पानी डालकर इससे हमें स्मूथ पेस्ट बनाकर तैयार कर लेना है। तब हम सबसे पहले कढ़ी बनाने की तैयारी करेंगे। तो यहाँ पर मैं कढ़ी कढ़ाई में बनाऊँगी। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई ले ली है। अब इसमें हम एक कप दही डालेंगे और यहाँ पर मैं चार चम्मच जो चना दाल का पेस्ट बनाकर तैयार की थी वो यहाँ पर मैं डाल दूँगी। इन सबको हमें अच्छे से मिला लेना है। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तब इसमें हमें एक लीटर पानी डाल देना है और इसमें हमें स्वादानुसार नमक और एक चम्मच हल्दी पाउडर डालकर इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तब इसे हमें गैस का फ्लेम ऑन कर कर इसे हमें हाई फ्लेम पर तब तक पकाना है जब तक कि इसमें एक उबाल ना आ जाए। इसे आप कंटिन्यू चलाते रहें, नहीं तो आप देखेंगे कि आपकी कढ़ी जो है वो फटी फटी बनेगी, इसलिए इसे कंटिन्यू चलाते रहें। जब इसमें एक उबाल आ जाए तब हम इसे गैस का फ्लेम लो कर देंगे। जब तक कढ़ी हमारी बन रही है तब तक हम पकौड़े की तैयारी कर लेते हैं। तो हमें पकौड़ा बनाने के लिए सबसे पहले हम जो चना दाल का हमने पेस्ट बना के तैयार किया है वो एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब इसमें हम कटी हुई प्याज डालेंगे। हमने दो छोटे साइजों को प्याज काट कर डाला। इसमें हम स्वादानुसार नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च और एक चुटकी हमें हींग इसमें डालकर इसे हमें अच्छे से मिला लेना है। तेल को मैंने पहले ही गर्म कर लिया है। हम पकौड़ों को मीडियम फ्लेम पर इस तरह से छोटे-छोटे पकौड़े बनाकर इसमें उलट पलट कर दोनों तरफ से अच्छे से हम तल कर रेडी कर लेंगे। देखिए हमारे पकौड़े पूरी तरह से बन गए हैं। अब इसे हम बाहर निकाल लेंगे। बचे हुए पकौड़े के बैटर से फिर से इसे हमें तेल में डालकर उलट पलट कर अच्छे से इसे हमें तल कर तैयार कर लेना है। अब हम कढ़ी को तड़का लगाएंगे, जिसके लिए हमने यहाँ पर कुछ खड़े मसाले लिए हैं, जिसमें है साबुत जीरा, कटी हुई लहसुन, राई, हींग, साबुत धनिया, लाल मिर्च और यहाँ पर मैंने 10 से 15 करी पत्ते लिए हैं। इन सबको हमें गर्म तेल में डालकर इसे अच्छे से हमें पका लेना है।
अब इसमें हम एक मीडियम साइज़ की कटी हुई छोटे साइजों में प्याज लेंगे और एक टमाटर को काट कर लेंगे और इसमें हमें बस एक चौथाई चम्मच नमक और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालना। इसे हमें तकरीबन दो से तीन मिनट पर इसे हमें भून लेना है। अब इसमें हम काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे जिससे कि आपके कढ़ी का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। इन सबको हमें इस तरह से बस दो से तीन मिनट तक भून लेना है। देख सकते हैं हमारी कढ़ी अच्छे से उबलकर तैयार हो चुकी है। तब इसमें हमें पकौड़ा इसमें ऐड कर देना है और जब पकौड़े को ऐड करें उसके बाद हम इसमें जो हमने तड़का बना के रखा है वो इसमें डाल देंगे और इन सबको डालकर बस हमें एक मिनट के लिए अच्छे से उबाल लेना है। देख सकते हैं एक मिनट के लिए मैंने कढ़ी के साथ पकौड़े और तड़के को अच्छे से पका लिया है। अब ऊपर से हम कटी हुई हरी धनिया पत्ती डालेंगे और गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। आप देख सकते हैं कढ़ी पूरी तरह से बनके तैयार है। इसे आप गर्मा गर्म चावल रोटी के साथ सर्व करें। अगर मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन प्रेस कर दें। और मेरी बताई हुई रेसिपी से कढ़ी घर पर ज़रूर बनाएं। आपकी कढ़ी कैसी बनी कमेंट कर ज़रूर बताएँ।